Hello students, myself Milan Shah from Easy Learning Center. आज हम लोग नाइन सीबीएसई के सिविक्स में chapter number two what is democracy and why democracy का LECTURE NUMBER 3 देखेंगे। WHY DEMOCRACY, यहाँ से हमने LECTURE NUMBER 2 में बाकी रखा था। अभी जो लेक्चर है ये, इसमें जितनी भी थियरी आने वाली है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में बहुत सारी चीज़ें इसमें से पूछी जाती है 3 मार्क्स एंड 5 मार्क्स में, इसलिए ध्यान देके समझ लीजिए। Debating merits of democracy. Democracy is a popular and many newly independent nations are becoming democracies. जो भी नए देश आज़ाद हुए हैं ये लास्ट 100 इयर्स में, तो बहुत सारे देशों ने डिक्टेटर या मोनार्की सिस्टम में से आज़ाद होने के बाद democracy सिलेक्ट किया कि अभी हम अपनी कंट्री को डेमोक्रेटिक रखेंगे, वो सिस्टम इम्प्लीमेंट करेंगे। लेकिन democracy के अपने कुछ प्लस पॉइंट है, लेकिन साथ में कुछ माइनस पॉइंट भी है। जैसे मोनार्की के कुछ प्लस पॉइंट है और माइनस पॉइंट है, वैसे ही इसके भी प्लस एंड माइनस पॉइंट है, यानी मेरिट्स एंड डीमेरिट्स है, उसके ऊपर ये पोर्शन है। तो पहले देखते हैं आर्ग्यूमेंट अगेंस्ट democracy. Democracy का विरोध क्यों किया जाता है, उसके डिसएडवांटेज क्या है, डीमेरिट्स क्या है, वो है पहले। Leaders keep changing in a democracy, this leads to instability. Leaders keep changing, जो भी कंट्री को लीड करने वाला लीडर है या हमारे इलाके को लीड करने वाला जो एमपी एमएलए लीडर है, वो चेंज होते रहते हैं। एवरी 5 ईयर में इलेक्शन आता है और एवरी 5 ईयर में पहले जो लीडर था वो बना रहता है, उसकी गारंटी नहीं है, हार सकते हैं और दूसरा लीडर आ सकता है, दूसरी पार्टी आ सकती है। इससे कंट्री में एक इंस्टेबिलिटी रहती है। कैसे? ऐसा मानिए कि अभी नए, अ, प्राइम मिनिस्टर में नरेंद्र मोदी जी है, तो उनको कुछ प्रोजेक्ट अच्छे लगे, उनके दिमाग में कुछ अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट थे, तो उन-, उन्होंने वो प्रोजेक्ट चालू करवाए करोड़ों रुपए का बजट फंडिंग करके। लेकिन वो कंप्लीट होने में, जैसे कि, अ, कोई डैम का प्रोजेक्ट चालू करवाया ऐसा माने, लेकिन वो कंप्लीट होने में डैम 20 साल लगते हैं। अभी उनकी 5 साल की टर्म पूरी हुई, तब तक तो काम अच्छा चला, पैसे भी मिलते रहे डैम के प्रोजेक्ट को, लेकिन उसके बाद कोई नई पार्टी आई, नया लीडर आया, नया प्राइम मिनिस्टर आया, उसको लगा कि ना ये वेस्ट ऑफ मनी है, ये डैम बनाने जैसा नहीं है, अभी इसके पीछे खर्च, खर्च करने जैसा नहीं है, तो वो तुरंत ही उस प्रोजेक्ट को रोक देंगे फंडिंग करना, यानी डैम का काम अधूरा रह जाएगा।
दूसरा, कोई इंसान अगर पाँच साल रहता है गादी पे तो उसको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाती हैं, कैसे हैंडल करना है, मैनेज करना है, लीड करना है। जब तक वो पूरा समझ पाता है, उसके बाद तो उसकी गादी ही चली जाती है, कोई और आ जाता है। यानी देश स्टेबल होने होता होता वापस इनस्टेबल हो जाता है। मतलब कोई आदमी स्टेबल होगा तो फिर वो देश को स्टेबल करेगा दो तीन साल बाद, और जैसे ही देश स्टेबल हुआ थोड़ा कि वापस पार्टी हार जाती है तो नया लीडर आने से इंस्टेबिलिटी आ जाती है। सो लीडर्स चेंज होते रहते हैं, वो बड़ी मुसीबत है। Democracy is all about political competition and power play. There is no scope for morality. Democracy में पॉलिटिकल कंपटीशन चलती है, जितनी भी पार्टी खड़ी करनी चाहे लोग खड़ी कर सकते हैं, जितने भी लोग इलेक्शन लड़ना चाहे लड़ सकते हैं, इसलिए एक पॉलिटिकल कंपटीशन हैवी रहती है उसमें। और पावर प्ले की गेम है, यानी जो ज़्यादा पावरफुल आदमी है पैसों के मामले में, पहुंच के मामले में, तो इलेक्शन में पैसे ज़्यादा खर्च करेगा। कंपटीशन के चक्कर में हर गलत काम भी किए जाते हैं, हर अनएथिकल काम भी किए जाते हैं, इसलिए democracy में मोरालिटी को कोई स्कोप नहीं, ऐसा कहा जाता है। Many people have to be consulted in a democracy which leads to delay. कोई डिसीजन अगर लेना है बड़ा, फंडामेंटल कुछ चेंज करना है कंट्री में, तो उसके सिस्टम आप लोगों को पता है, lower house and upper house, Rajya Sabha और लोकसभा में बिल पास करवाना पड़ता है, वो भी टू थर्ड मेजोरिटी से। सो, कोई डिसीजन लेना हो तो उसमें कभी-कभी महीनों और सालों लग जाते हैं, बीस बीस तीस तीस चालीस साल भी लग जाते हैं और पचास साल भी लग जाते हैं और बिल पास नहीं होता, ऐसे सीन भी हुए हैं। सो, काम डिले होते हैं इससे, अच्छे काम। दूसरा, democracy में कैसा है कि नीचे का लेवल का आदमी अपने हिसाब से काम नहीं कर सकता, एक्शन नहीं ले सकता, डिसीजन नहीं ले सकता बहुत सारे, उसको ऊपर ऊपर के ऑफिसरों को पूछना पड़ता है, मिनिस्टरों की परमिशन लेनी पड़ती है, उसके चक्कर में भी काम बहुत डिले होते हैं। सो वो माइनस पॉइंट है democracy का। Elected leaders do not always know the best interest of the people which leads to bad decisions. जो भी इलेक्टेड लीडर्स है, यानी जो गादी पे आ गए, तो पब्लिक के लिए सबसे बढ़िया क्या है वो उनको नहीं पता होता, उनको पता ही नहीं होता, which leads to bad decision. इसलिए उनका जो डिसीजन होता है ना वो गलत पड़ता है पब्लिक के लिए। बहुत केसेस में ऐसा होता है कि पता नहीं चलता, लेकिन बहुत ज़्यादा केसेस में ऐसा होता है कि उनको सब पता होता है कि पब्लिक के लिए ये अच्छा, लेकिन फिर भी नहीं करेंगे क्योंकि वो उनके पर्सनल अकाउंट के लिए अच्छा नहीं होगा। सो बैड डिसीजन बहुत लिए जाते हैं।
Democracy leads to corruption for it is based on electoral competition. Democracy में करप्शन ज़्यादा देखने को मिलता है क्योंकि बहुत सारे मिनिस्टर होंगे, सबके हाथ में अलग अलग डिपार्टमेंट होंगे, अफसर्स होंगे, तो करप्शन का स्कोप भी इसमें सबसे ज़्यादा है। मोनार्की सिस्टम में तो कैसा है कि राजा ही सब संभालता है ज़्यादातर तो, और अगर कोई ऑफिसर ऑफिसर या फिर मिनिस्टर, मंत्री जिसको बोलते थे पहले, वजीर, तो अगर वो करप्शन करता है तो उसको डर रहता है कि राजा बहुत भयंकर सजा देगा, आजीवन कैद दे सकता है, फांसी भी लटका सकता है। और यहाँ पर ये सब फियर कम रहता है, सजा होती है लेकिन आसानी से पकड़ में ही नहीं आते ये लोग। Ordinary people do not know what is good for them, they should not decide anything. हम ऑर्डिनरी पीपल वोट देते हैं और हम जिसको वोट देते हैं वो पार्टी और वो लीडर आएगा गादी पे, लेकिन ऑर्डिनरी पीपल उसी को बोलते हैं जिसको अपना अच्छा नहीं पता। उनका स्वार्थ अगर कोई फोड़ने वाला मिल जाए तो भले शायद हो सकता है उसके पर्सनली किसी कम्युनिटी के लिए वो अच्छा हो, कोई स्पेसिफिक इलाके लिए इलाके के लिए अच्छा हो, तो वो इलाके वाले व वो कम्युनिटी वाले उस पार्टी को ले आएँगे अगर वो प्रॉमिस दे पार्टी कि उनका कुछ स्वार्थ है वो पूरा करेगी, फुलफिल करेगी। लेकिन हो सकता है देश के लिए अच्छा ना हो। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि उनके लिए भी वो बुरा हो जाता है, यानी किसी चीज़ के लालच से कोई कम्युनिटी एक ही पार्टी को वोट देके ले आती है, फिर वो पार्टी ही उनका इनडायरेक्टली बिगाड़ती है और उनको पता भी नहीं चलता कि हमारा बिगाड़ा। सो ऑर्डिनरी पीपल को तो क्या पता वो कैसे सिलेक्ट करेंगे। और देखिए कि हमारे पीछे के सालों में सेवेंटी इयर्स में जितने भी मिनिस्टर हुए हैं, चीफ मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर, पूरे देश में हजारों हजारों हो गए, एमपी, एमएलए, बहुत सारे लोगों को हम अगर देखेंगे तो आपको भी ऐसा देख के लगेगा कि इसको क्या मिनिस्टर बना दिया, लेकिन वो खुद नहीं बना, हम लोगों ने बनाया। तो दस में से एक आध मिनिस्टर ऐसा होता है टेन परसेंट के एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंडेड और काम करने की इच्छा है पब्लिक के लिए, बाकी सब में तो टैलेंट ही नहीं है और टैलेंट लाना भी नहीं है। इवन पब्लिक के लिए सोचने का मेरे मुझे ऐसा लगता है एक घंटा भी निकालते नहीं होंगे वो लोग, बस अपने स्वार्थ के लिए बने हैं, अपने name and fame and account के लिए बने हैं। ऐसा सीन democracy में ज़्यादा देखने को मिलता है, मोनार्की एंड डिक्टेटरशिप में ऐसा बहुत ही कम देखने को मिलता है, क्योंकि डायरेक्ट गोली ही मार दी जाती है उसमें तो। Democracy leads to frequent changes in leadership. Sometimes this can set back big decisions and affect the government's efficiency.
फ्रिक्वेंटली लीडरशिप चेंज होती है, पहला पॉइंट है वही रिपीट है थोड़ा, लेकिन मेन बात है गवर्नमेंट की एफिशिएंसी से। आ, पूरी गवर्नमेंट जो काम करती है किसी एक प्रोजेक्ट पे, तो मैंने बोला कि कभी वो प्रोजेक्ट रोक दिए जाते हैं, कभी नहीं, हर बार ऐसा ही होता है कि पाँच साल जो पार्टी रही उसने जो प्रोजेक्ट चालू किए हैं वो पाँच साल बाद हार जाए और दूसरी पार्टी आ जाए तो वो तुरंत उसको रोक देगी और अपने दूसरे प्रोजेक्ट चालू करवाएगी। फिर पाँच साल बाद वो हारेगी और दूसरा आएगा तो और तीसरे प्रोजेक्ट चालू हो जाएँगे, वो भी रुक जाएँगे। यानी गवर्नमेंट की जो एफिशिएंसी है ना काम करने की, वो डाउन जाती है, ऐसा हो जाता है। सो, कितने डीमेरिट्स है? One two three four five six और सेवन। बहुत आसान है, सेवन के सेवन। कीवर्ड्स है ये, लीडर्स की leadership keep changing, political competition, no scope for morality याद रखिए इसमें, leads to delay, bad decision, corruption, ordinary people and government efficiency. Next point देखते हैं। अच्छा, एक पॉइंट बाकी रहेगा यहाँ पर है। Democracy is not a magical solution for all problems. It has not ended poverty in our country and in other parts of the world. It ensures that people can take their decisions, but this, this does not guarantee that their decisions will be good. People can make mistakes. Democracy वो मैजिकल सॉल्यूशन नहीं है। ऐसा नहीं है कि किसी देश ने, किसी कंट्री ने डेमोक्रेटिक सिस्टम इंप्लीमेंट किया तो बस उनके सभी दुख दूर हो जाएँगे, ऐसा नहीं है। कोई सब प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते। प्रॉब्लम शायद कुछ सॉल्व हो लेकिन दूसरे नए बहुत खड़े हो जाते हैं। जैसे कि पॉवर्टी दूर होगी, ऐसा, ऐसी एक आशा थी हमें शुरुआत के सालों में डेमोक्रेटिक सिस्टम के कारण, लेकिन हमें आज सेवेंटी ईयर बाद पता है कि गरीबी वहीं की वहीं है, ऊपर से गरीबों की संख्या नंबर्स बढ़ रहे हैं, ऐसी हालत हो गई है। सो, गरीबी दूर ना कर पाए हमारी कंट्री में और बहुत सारी दूसरी एशियन कंट्रीज और वर्ल्ड में भी। Democracy में पब्लिक को अपना डिसीजन लेने का फ्रीडम होता है, जो मोनार्की में नहीं है, डिक्टेटर में नहीं है। लेकिन आगे जैसे जैसे हमने देखा कि पब्लिक को अपना अपना अच्छा क्या बुरा का वो पब्लिक को पता ही नहीं रहता। <clears throat> इसलिए पॉलिटिकल पार्टी है जैसे उनको पिन मारती रहती है अपने स्वार्थ के लिए, वैसे वो चलते रहते हैं। वो भी अपने हिसाब से नहीं चल रहे, पॉलिटिकल पार्टियों के विल के हिसाब से ही चल रहे हैं, चालाकियों के हिसाब से चल रहे हैं। सो, उस हिसाब से डेमोक्रेटिक सिस्टम मुसीबत है। दूसरा आप सोचो कि जितने भी कुछ बड़े डिसीजन होते हैं, बड़े बिल जो पास नहीं होते आसानी से, दस, बीस, तीस, चालीस साल लग जाते हैं। ऐसा मानो कोई बिल थर्टी ईयर पोस्टपोन हुआ, पास नहीं हुआ, रिजेक्ट हुआ, वापस रखा, वापस रिजेक्ट हुआ, वापस रखा, वापस वापस रिजेक्ट हुआ, ऐसा करके थर्टी ईयर तक रिजेक्ट हुआ और आज पास हो गया। अगर वो थर्टी ईयर पहले ही पास हो जाता तो तीस साल में उस डिपार्टमेंट में, उस चीज़ में कंट्री कितनी प्रोग्रेस कर लेती या कितने सारी मुसीबत जो आई तीस साल में वो ना आती। लेकिन डेमोक्रेटिक सिस्टम का ये माइनस पॉइंट है। और कभी कोई चीज़ पास होगी ना तब तक कब होगी जब हद क्रॉस हो चुकी है किसी चीज़ की, तब जाके। अभी ट्रिपल तलाक का बिल ही पास हुआ एक दो साल पहले, तो कब से वो डिमांड थी, बहुत सालों से वो डिमांड थी और अब जाके पास हुआ। तो उसी समय तुरंत हो जाता तो अगर मोनार्की सिस्टम है, अगर डिक्टेटरशिप है, तो उसमें ये लोअर हाउस अपर हाउस ये सब झंझट नहीं आती, इसलिए तुरंत चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, जबकि डेमोक्रेटिक सिस्टम में नहीं कर सकते। टू थर्ड वोटिंग चाहिए। ये एक कंपैरिजन दिया है democracy का, इंडिया एंड चाइना का एग्जाम्पल है, अच्छा एग्जाम्पल है। वर्ल्ड में बहुत ही ख़राब फेमाइन आया था, यानी बारिश नहीं पड़ी होगी, क्रॉप नहीं हुआ होगा, पानी की शॉर्टेज हो गई। कब? 1958 टू 61, यानी तीन साल जैसा पूरे वर्ल्ड में। चाइना में भी था और इंडिया में भी था फेमाइन। चाइना में ये समय में तीन करोड़ लोग मर गए फेमाइन के कारण, खाना नहीं मिला होगा, पानी नहीं मिला होगा पीने के लिए। तीन crore dead body within a three year. Three crore dead body किसको बोलते हैं? हमारे पूरे बारडोली की पॉपुलेशन वन लाख के नीचे है। इमेजिनेशन करो कि dead body dead body road पे पड़ी हो, वन लाख भी बहुत ज़्यादा लगती है, दस भी ज़्यादा लगती है। थ्री करोड़ डेड बॉडी चाइना में पड़ी तीन सालों में फेमाइन के कारण। खाने की व्यवस्था गवर्नमेंट भी कहीं से लेके करना पाई और पानी की भी। इंडिया में भी पड़ा था, लेकिन 58 टू 61 तो हम आज़ाद हो चुके थे, डेमोक्रेटिक सिस्टम थी, लेकिन हमारे यहाँ ऐसी मौत ना हुई, इतनी खराब हालत हमारे यहाँ ना हुई, क्योंकि डेमोक्रेटिक सिस्टम थी और वहाँ पर ऐसा नहीं था। डेमोक्रेटिक सिस्टम में अगर कोई गवर्नमेंट, जैसे कि ऐसा माने फेमाइन चालू हुआ और सौ लोग मर गए, तो अभी वो मीडिया में ऐसा ऐसा आ जाता है पॉलिटिकल पार्टी के अगेंस्ट में, गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, और जो अपोजिशन पार्टी है ऐसा विरोध करने लगती है, अपोज करने लगती है कि गवर्नमेंट की आंखें खोलती है वो। इसलिए सौ डेड बॉडी पे ही काम चालू हो जाएगा और आगे मरने नहीं दिया जाएगा। लेकिन चाइना में तो कोई आवाज़ उठा नहीं सकता, मीडिया भी नहीं उठा सकती और ऑपोजिट पार्टी जैसा तो वहाँ कुछ है ही नहीं। इसलिए गवर्नमेंट की पोल खोलने वाला कोई था नहीं, उसको प्रेशर देने वाला कोई था नहीं ऑपोजिशन। सो डेड बॉडी पे डेड बॉडी पड़ती रही, यानी लोग मरते रहे। तीन साल तीन करोड़ तक आंकड़ा पहुँच गया और गवर्नमेंट जागी नहीं। तो ये फर्क पड़ता है डेमोक्रेटिक सिस्टम में। आर्ग्यूमेंट्स फॉर democracy, अभी क्यों डेमोक्रेटिक सिस्टम होनी चाहिए, democracy के फेवर की बात है। Advantage, democracy is better than any other form of government in responding to the needs of the people. A democracy requires that the rulers have to attend to the needs of the people. जितने भी गवर्नमेंट के फॉर्म है, सोशलिज्म, डेमोक्रेटिक, डिक्टेटर, मोनार्की, उन सभी में सबसे बढ़िया फॉर्म है democracy, क्योंकि पब्लिक की जो नीड्स ऑफ द पीपल जो है उसका सबसे अच्छा रिस्पॉन्स democracy में मिलता है। राजा को कोई डिमांड करे तो राजा रिजेक्ट कर सकता है, और राजा ने रिजेक्ट किया तो किसी का चलता नहीं है। डिक्टेटर में डिक्टेटर को, डिक्टेटर को तो कोई डिमांड करने ही नहीं जाएगा क्योंकि गोली खाएगा, हिटलर उसमें से एक। और, अ, सोशलिज्म में भी इतनी नीड को सुना नहीं जाता, इक्वली सब, सब चीज़ें डिस्ट्रीब्यूट है पब्लिक में, कोई किसी चीज़ का मालिक नहीं, सब चीज़ें गवर्नमेंट की। लेकिन डेमोक्रेटिक सिस्टम में पब्लिक की नीड को समझा जाता है। क्यों? क्योंकि अगर ना सुनेंगे तो दूसरे पाँच साल बाद वो लोग वोट ही ना देंगे, इसलिए पार्टी उठ सकती है, इसलिए सुना जाता है। A democratic government is better government because it is a more accountable form of government. ज़्यादा जवा-, जवाबदार फॉर्म है ये, अकाउंटेबल यानी रिस्पॉन्सिबल, जवाबदार। यहाँ जो मिनिस्टर होते हैं democracy में, उनको पब्लिक को जवाब देना पड़ता है। उसको पता है कुछ भी उल्टा सीधा होगा, कुछ बिगड़ेगा तो मीडिया वाले आ जाएँगे तुरंत सवाल पूछने के लिए, कैसा हुआ, क्यों हुआ, आप लोगों ने क्या ध्यान रखा। सो अकाउंटेबिलिटी की बात करें तो डेमोक्रेटी, democracy सबसे अच्छी है दूसरे फॉर्म से। Democracy is based on consultation and discussion. Any decision is taken after discussion, which reduces the possibility of taking rash and irresponsible decisions. Thus, democracy improves the quality of decision making. Consultation and discussion याद रखें इसमें। Democracy में कोई भी चीज बातचीत करके, डिस्कशन करके फिर डिसीजन लिए जाते हैं। डिक्टेटर और मोनार्की में ऐसा नहीं है। उनको आगे अभी हिटलर के दिमाग में कुछ आ गया तो बस उसने डिसीजन ले लिया, राजा के दिमाग में कुछ आ गया तो राजा ने डिसीजन ले लिया। कोई डिस्कशन विस्कशन वो ज़्यादा करता नहीं है, उसको जो ठीक लगे वो फाइनल। Democracy में ऐसा नहीं होता। अभी आप देखिए कि लॉकडाउन हुआ तो जब जब लॉकडाउन एक्सटेंड करना पड़ा तो आपने देखा होगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने या हमारे पीएम ने सभी चीफ मिनिस्टरों को के साथ मीटिंग की ऑनलाइन और उनके सजेशन लिए, उनके साथ डिस्कशन किए, उसके बाद लॉकडाउन को एक्सटेंड किया। और अभी अनलॉक जो कर रहे हैं उसके लिए भी हर बार अनलॉक की स्ट्रेटजी से पहले चीफ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टरों के साथ बातचीत की जाती है और डिस्कशन करके उनकी सलाह ली जाती है कि वो क्या सोचते हैं, उनकी क्या स्ट्रेटजी है। उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट स्ट्रेटजी बनाती है और अनलॉक कर रही है। सो, सभी डिसीजन जो बड़े डिसीजन हैं, इफेक्ट करने वाले हैं सबको, उसमें ऐसा कंसल्टेशन एंड डिस्कशन होता है। तो क्या हो जाएगा कि कोई जल्दबाजी में गलत डिसीजन ना लेंगे हम लोग democracy में, और ज़्यादा रिस्क वाला डिसीजन भी या जिससे कंट्री का बहुत नुकसान हो ऐसा डिसीजन भी हम ना लेंगे। क्यों? क्योंकि कोई ना कोई तो रोकेगा ना हमें। ऐसा है कि भाई सौ लोगों ने मिलकर डिसीजन लिया तो सौ में से दस का तो दिमाग चलता होगा ना, वो तो रोकेंगे। इसलिए democracy provides a method to deal with differences and conflict. Only in a democracy, different groups can live with one another peacefully. In a diverse country like India, where people are from different religion and language, democracy keeps our country together. अगर बहुत सारी वैरायटी की कम्युनिटी कंट्री में है तो डेमोक्रेटिक फॉर्म ही सबसे बढ़िया है, क्योंकि अलग-अलग जो कॉन्फ्लिक्ट अलग-अलग कम्युनिटी या रिलीजन होने से खड़े होते हैं, उसमें सबसे अच्छा डील डेमोक्रेटिक सिस्टम ही कर सकती है, मोनार्की या डिक्टेटर नहीं कर पाएगा। सोचिए आप, डिक्टेटर उसी कम्युनिटी को ज़्यादा रिस्पेक्ट करेगा या सोचेगा जिस कम्युनिटी का वो खुद है, और मोनार्क भी वही कम्युनिटी का ज़्यादा सोचेगा जिस कम्युनिटी का वो खुद है। इसीलिए पिछले सालों में भारत में भी राजाओं ने क्षत्रियों का ज़्यादा सोचा और ब्राह्मणों का, क्योंकि ज़्यादातर राजा क्षत्रिय ही थे और क्षत्रिय लोग ही राजा बनते थे, जबकि वैश्य और शूद्र का सोचा ना गया, उनके साथ इनजस्टिस हुआ। लेकिन डेमोक्रेटिक सिस्टम में जो मिनिस्टर होंगे वो सभी कम्युनिटी और रिलीजन के मिक्स होंगे, इसलिए ऐसा कोई एक्सीडेंट होने की पॉसिबिलिटी नहीं है। The strongest argument for democracy is that democracy enhances the dignity of citizens. In democracy, the poorest and the least educated have the same status as the rich and the educated, because democracy is based on the principle of politically, political equality, <clears throat> dignity of citizens. यानी democracy में हर इंसान की अपनी वैल्यू है, अपनी प्रेस्टीज है। मोनार्की और डिक्टेटर में कोई वैल्यू नहीं है। आ, आपका चैप्टर आएगा हिस्ट्री में नाजिज्म पे, तो हिटलर 70 टू 80 लाख जैसे ज्यूस लोगों को जिंदा जला देता है।
तो एक इंडिविजुअल इंसान की डिक्टेटरशिप में कोई वैल्यू ही नहीं है, मोनार्की सिस्टम में कोई वैल्यू ही नहीं है। जिस तरह से हमने भी दस हजार साल तक शूद्र जाति के साथ जो अन्याय किया, वो दिखाता है कि मोनार्की सिस्टम भी बेकार है, उसमें हर एक इंसान की वैल्यू नहीं है, कुछ ही इन कम्युनिटी की वैल्यू की जाती है। लेकिन democracy में ऐसा नहीं है, यहाँ हर एक इंसान की अपनी खुद की एक डिग्निटी है, वैल्यू है। वो हाईली क्वालिफाइड हो या ना हो, अनपढ़ क्यों ना हो, एकदम गरीब हो तो भी वैल्यू है और एकदम अमीर है तो भी वैल्यू है। सबके लिए लो सेम, नियम same. Democracy is the better is better than other forms of government because it allows us to correct our own mistake. There is no form of government who can guarantee that no mistake can be made. देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है जैसे कि 47 में हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन बना कि हमारी कंट्री ये रूल्स और रेगुलेशन के हिसाब से चलनी चाहिए, लेकिन जैसे जैसे साल आगे निकलते जाते हैं, दुनिया आगे बढ़ती जाती है, तो कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन में बदलाव फिर जरूरी होता है। तो ऐसा कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज करके राइट है, यानी हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव भी कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पाँच साल पहले हमने कोई बिल पास कर दिया और उससे अच्छा होने की जगह देश का बुरा होने लगा, तो कुछ नहीं, वापस सब मिलके उसको कैंसिल भी कर सकते हैं, डिसकंटिन्यू भी कर सकते हैं। तो हमारी मिस्टेक को करेक्ट करने का जो democracy में राइट है ना, वो दूसरे फॉर्म में आसानी से नहीं है, क्योंकि मिस्टेक तो होगी, जो काम करेगा उससे मिस्टेक तो होने ही वाली है। सौ काम करोगे, एक आध दो में लोचा तो होने ही वाला है। सो उसका स्कोप डेमोक्रेटिक सिस्टम देती है और हमारी गवर्नमेंट, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन खास देता है, स्पेशल उसके लिए राइट ही रखा गया है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज करके। सो सिक्स पॉइंट है, सिक्स पॉइंट है। वापस एक बार देखते हैं, पीपल की नीड को अच्छा रिस्पॉन्ड करती है democracy, मोर अकाउंटेबल होती है गवर्नमेंट, कंसल्टेशन एंड डिस्कशन को स्कोप है democracy में, डील अच्छा करती है डिफरेंसेस एंड कॉन्फ्लिक्ट के साथ, डिग्निटी ऑफ द सिटीजन्स है और अपनी मिस्टेक को करेक्ट कर सकते हैं। सिक्स पॉइंट याद रखें, उसके ऊपर से सिक्स कीवर्ड याद रखें, उसके ऊपर से पूरे पॉइंट याद रह जाएंगे। आर्ग्यूमेंट फॉर democracy અને आगे जो आया कि आर्ग्यूमेंट्स अगेंस्ट democracy, दोनों मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, थ्री मार्क्स और फाइव मार्क्स में, दो में से एक आएगा ही एग्जाम में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बराबर इसको याद रख लीजिए। Broader meaning of democracy, the most common form of democracy is representative democracy. In this, the representatives or majority of them are allowed to take decisions on behalf of all the people. In other words, the majority people rule through their elected representative.
चलिए मैं अपने तरीके से समझाता हूँ। वन थर्टी सिक्स करोड़ पॉपुलेशन है अभी देश में। तो ये चैप्टर के शुरुआत में हम समझे थे या दूसरे चैप्टर में भी समझे हैं मेरे ख्याल से कि 136 करोड़ लोग हमारे ये इस देश को हम कैसे चलाएँगे, लीड कैसे करेंगे? इत, <clears throat> इतने सारे लोग लोअर हाउस या अपर हाउस में जाके बैठेंगे कैसे हम लोग? और एक ही डिपार्टमेंट को अगर दस दस करोड़ लोग जाके संभालेंगे तो सब एक दूसरे की टांग खींचेंगे, ठीक से डिसीजन लेना पाएँगे। लेकिन इसका सॉल्यूशन है <clears throat> कि एक एरिया जो होता है, रीजन होता है, वहाँ से खाली एक इंसान जाता है, वो एरिया डिसाइड करेगा कौन सा इंसान जाएगा। वो डिसाइड होता है इलेक्शन से। हम वोट देंगे कि हमारे, हमारा रिप्रेजेंटेटिव ये आदमी रहेगा जिसको हमने वोट दिया और वो डिसीजन लेगा। तो इस तरह से लोअर हाउस और अपर हाउस के मेंबर सिलेक्ट किए जाते हैं और इस तरह से पूरा डेमोक्रेटिक सिस्टम सेट है। तो ये बात यहाँ समझाना चाहते हैं। Democratic decision making. A democratic decision involves consultation with and consent of all those people who are affected by that decision. Powerful and non-powerful people should have the same say in taking the decisions. This can apply to a government or family or other organization. समझिए, डेमोक्रेटिक सिस्टम जो इम्प्लीमेंटेशन है वो ऐसा नहीं कंट्री ही डेमोक्रेटिक सिस्टम फॉलो कर सकती है। हम हमारी शॉप पे, हमारे घरों पे, स्कूलों में, हमारे क्लास में भी डेमोक्रेटिक सिस्टम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। ऐसा मानो कि आपके दस लोगों के दोस्त का ग्रुप है और संडे में कहीं घूमने जाना है दस लोगों को और सब मिलके डिसीजन लेते हैं। डेमोक्रेटिक सिस्टम किसको बोलते हैं कि दस में से किसी एक दादागिरी करने वाले का ही नहीं चलेगा, दसों मिलके डिसीजन लेंगे। तो ऐसा माने कि अलग अलग लोकेशन आए, कोई कहता है यहाँ जाते हैं, कोई कहता है वहाँ जाते हैं, कोई कहता है तहाँ जाते हैं, तो ऐसे चार लोकेशन आ गए। लेकिन अभी चार लोकेशन पे तो जाना पाएँगे, किसी एक को डिसाइड करना है तो कैसे डिसाइड करेंगे? टेन में से जिस सबसे ज्यादा लोग जिस लोकेशन को वोट देते हैं वहाँ पर सब जाएँगे और बाकी के एडजस्ट करेंगे। जैसे कि ऐसा माने कि आ, हमें जाना है ए, एक इंसान को जाना है ए जगह, लेकिन पाँच लोग ऐसे थे जिनको जाना था बी जगह, तो ज्यादा बी में थे इसलिए बी डिसीजन लिया गया कि बी लोकेशन पे जाएँगे। अभी जिसका ए था ना एक इंसान का, उसको लगेगा मेरी तो सुना ही नहीं, तो ऐसा मुँह चढ़ा के नहीं बैठना है उसको। डेमोक्रेटिक सिस्टम उसको बोलते हैं कि दस लोगों में से अगर पाँच लोगों की इच्छा एक ही जगह पे है तो डेफिनेटली मेजोरिटी वहाँ पर है डिसीज़न तो वही डिसीज़न लिया जाएगा। उसको डेमोक्रेटिक सिस्टम कहते हैं। ये सेम सिस्टम आप अपने घर पे भी फॉलो कर सकते हैं। बाय एग्जांपल कहीं हमें नया घर लेना है और घर में दस इंसान हैं तो कौन से लोकेशन पे लेना है, कौन सा घर लेना है, वो ज़्यादातर वोट जिस घर को मिलते हैं, ज़्यादातर लोग जिस घर के लिए एग्री है, जिस लोकेशन के लिए एग्री है, वो घर लिया जा सकता है। तो उसको बोलते हैं डेमोक्रेटिक सिस्टम। तो हर मंदिर के ट्रस्ट में और हर एनजीओ दूसरी ट्रस्ट होती है, उसके ट्रस्ट में भी इस तरह से डिसीज़न लिए जा सकते हैं। और ऐसे ही हमारे यहाँ तो सिस्टम ज़्यादातर जगह पे चल रही है अभी। फिर ये देखिए, in a democracy every citizen must be able to play an equal role in decision making. For this an equal right to vote is not sufficient. Every citizen needs to have equal information, basic in education, equal resources and lot of commitment. Okay, हम सभी को मिलके डिसीज़न लेने हैं ऐसा कहते हैं, लेकिन वो लेंगे कैसे? अभी तो बहुत सारी टेक्नोलॉजी है। प्राइम मिनिस्टर की एक अपनी ऐप होती है, उसमें आप अपना कुछ सजेशन डाल सकते हैं। फिर वीडियो बना के भी हमारी बात सर्कुलेट कर सकते हैं। कोई डिसीज़न गवर्नमेंट लेने वाली है तो हम अपना विचार डाल सकते हैं, फेसबुक ट्विटर पे कर सकते हैं, और इस हिसाब से सब पब्लिक मिलके किसी एक डिसीज़न पे फोर्स कर सकती है गवर्नमेंट को, तो वो डिसीज़न में पार्टिसिपेट करना ही हुआ डायरेक्टली इनडायरेक्टली। ओके, तो यहाँ ये चैप्टर खत्म होता है। conclusion देखते हैं। डेमोक्रेटिक जो सिस्टम है, तो democracy से आगे देखा वैसे सभी सॉल्यूशन नहीं आने वाले, लेकिन जितने भी सिस्टम है उसमें अभी फिलहाल तो डेमोक्रेटिक सिस्टम ही अच्छी है। हाँ, भविष्य में ऐसा हो सकता है कि और नई सिस्टम ढूंढी जाए रूल करने के लिए, जो शायद हो सकता है democracy से भी बेहतर हो, तो तब democracy को भी रिप्लेस किया जा सकता है अगर बेहतर कोई मिल जाए तो। लेकिन फिलहाल देखा जाए तो कंपेरेटिवली बेटर तो democracy ही है। नुकसान उसके बहुत सारे हैं और बेनिफिट भी है, लेकिन उस नुकसान को भी बचाया जा सकता है अगर पब्लिक यानी हम लोग अवेयर हो जाए और हमें पता चले कि कैसे कौन सी पार्टी को लाना है या किस लीडर को सिलेक्ट करना है, किसको वोट देना है, किस हिसाब से देना है, अपने स्वार्थ के हिसाब से देना है कि कंट्री का सोच के देना है, वो सब चीज़ों में हम लोग अगर अवेयर हो जाए तो डिसएडवांटेज कम किए जा सकते हैं democracy के। ठीक है, तो वापस मिलेंगे हम लोग नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए चाय पी के सो जाइए।